Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, हरियाणा स्टेट का first round का प्रोविजनल रिजल्ट आ चुका है। मैं यहां पर आपको Category wise cutoff बताऊंगा कि कौन सी कैटेगरी में कितनी cutoff रही। हम सब जानते हैं कि हरियाणा स्टेट बॉन्ड के कारण पिछले साल भी काफ़ी सुर्खियों में रहा था और इसमें हाई बॉन्ड होने से स्टूडेंट all india quota पर फिर ज़्यादा करते हैं। और ये इसमें पहली बार देखा गया है कि पीजीआई जैसे कॉलेज छोड़ के स्टूडेंट्स को अच्छे मार्क्स होते हुए भी अग्रसेन या फिर ईएसआईसी फरीदाबाद जैसे कॉलेज लेने पड़ रहे हैं, जबकि उनके बहुत ही अच्छे मार्क्स हैं। लेकिन ये मजबूरी में हो रहा है सारा, क्योंकि हरियाणा का बॉन्ड इतना ज़्यादा है कि स्टूडेंट के लिए पे कर पाना मुश्किल होता है। रूल चाहे कैसे भी बना दो, उसमें सफ़र स्टूडेंट को ही करना पड़ता है। तो इसी कारण से इतना ज़्यादा हाई बॉन्ड होने के कारण से, क्योंकि इसमें fees तो एटी थाउजेंड पर ईयर है, लेकिन बॉन्ड फिर टेन लाख का पे करना ही होता है mbbs करने के बाद में। तो मैं यहाँ पर आपको Category wise cutoff बता देता हूँ। इसमें जनरल कैटेगरी की जो cutoff रही है वो रही है twelve thousand three hundred forty six all India rank रही है, मार्क्स सिक्स हंड्रेड सेवनटीन। बॉन्ड होने के बावजूद भी इतनी हाई cutoff रही है हरियाणा स्टेट की। कॉलेज मिला है नलर का, नलर है कॉलेज है मेवात का, वो कॉलेज हुआ है। ज़्यादातर लास्ट यही कॉलेज अलॉट होता है। ईडब्ल्यूएस में 15,002 रैंक पर 610 मार्क्स पर बीपीएस सोनीपत जो गर्ल्स कॉलेज है वो अलॉट हुआ है गर्ल्स कैंडिडेट को। इसके बाद में बीसीबी कैटेगरी की बात करें तो 17,101 रैंक पर जिसके मार्क्स हैं 604, उसको भी मेवात का कॉलेज अलॉट हुआ है। बीसीए कैटेगरी की बात करें 29,704 रैंक पर जिसके मार्क्स हैं 578, उसको भी मेवात का कॉलेज मिला है। एससी कैटेगरी की बात करें 67,784 रैंक जिसके मार्क्स 520 हैं, महाराजा अग्रसेन कॉलेज मिला है जो पब्लिक सेक्टर की कॉलेज है। इसके बाद में हम बात करते हैं private सॉरी private सेक्टर की कॉलेज है। इसके बाद में एससीडी की बात करते हैं तो इसमें जो कॉलेज अलॉट हुआ है वो हुआ है one lakh forty five thousand eight hundred thirty four rank पे, मार्क्स है फोर थर्टी नाइन।
इस कैंडिडेट को भी बीपीएस जो गर्ल्स कॉलेज है सोनीपत का, वो मिला है गर्ल्स कैंडिडेट को। तो ये हरियाणा स्टेट की Category wise cutoff है। हरियाणा स्टेट पहला स्टेट है इस साल के लिए जिसने अपनी first round की cutoff सबसे पहले जारी की है। बाकी स्टेट्स की जैसे जैसे cutoff आएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। काफ़ी स्टेट, काफ़ी क्या दो चार स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने अपना registration भी अभी ओपन नहीं किया है, जैसे वेस्ट बंगाल हो गया, आंध्रा हो गया, उनके भी registration स्टार्ट होते ही आपको इन्फॉर्म कर देंगे। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।